आप सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम जलवायु के हमारे पाठ को भारतीय मानसून, जो भारत में जो मानसून है उसके द्वारा जानने का प्रयत्न करेंगे। मानसून जो है वो अरबी भाषा के मौसम शब्द से निकला है। कई बार आ जाता है ये। मानसून किस भाषा से निकला है? अरबी भाषा के मौसम शब्द से। क्योंकि अरब के जो व्यापारी भारत में आते थे तो भारत के मौसम के अंदर विविधता देख करके बड़े हैरान हो जाते थे। तो उन्होंने भारतीय जो मौसम था इसको मौसम कहना शुरू किया और उसी से इस मानसून शब्द की क्या हुई थी, उत्पत्ति हुई थी। जो मानसून हमारी जो पैदा होती है इसके ऊपर सबसे पहले ध्यान किसकी तरफ आया था? नाविकों की तरफ से। क्योंकि नाविक जो है वो समुद्र में क्या करते थे? नाव और अपने जहाज चलाते थे। और सबसे ज्यादा जो समुद्र में नाव और जहाज चलते थे उस समय पहले क्या नहीं होते थे? स्टीमर नहीं होते थे, भाप से चलने वाले जलयान नहीं होते थे। स्टीमर का मतलब क्या है? भाप से चलने वाला। इंजन नहीं लगे होते थे जहाजों और नावों में, तो वो फिर किससे चलती थी? वो किसके सहारे चलती थी? पवनों के सहारे। किसके सहारे चलती थी? पवनों के सहारे। तो नाविकों को सबसे ज्यादा पवनों की दिशाओं का ज्ञान होता था, क्योंकि उनको पता होता था उन्हें जिस क्षेत्र में जाना होता था, अगर पवन उसी क्षेत्र की तरफ बह रही है तो वो आसानी से अपने जहाज के ऊपर पाल लगा करके ले जाते थे। जिस दिशा से हवा बह रही है उस दिशा के सामने, जैसे कि मान लो कोई दिशा उत्तर है, वहां से हवा आ रही है और किस तरफ जा रही है? पूर्व की ओर। तो वो क्या करते थे, पूर्व की दिशा में, जहाज के पूर्व की दिशा का जो हिस्सा होता था वहां क्या लगा देते थे? एक पाल। जैसे मैं एग्जाम्पल से समझाता हूं, मान लो ये एक जहाज है, ये क्या है? एक जहाज है और हवा इधर से इधर बह रही है, तो यहां वो क्या लगा देते थे? पाल। और ये हवा इस पाल से जब टकराती थी यहां, तो वो उसको कहां पहुंचा देती थी? आगे खिसकाती रहती थी। इसलिए इस क्षेत्र को व्यापारियों के द्वारा बहुत अच्छे से अध्ययन किया जाता था। या देखेंगे आप इस चीज को, ये देखिए, उनके जहाज पवन के प्रवाह की दिशा पर निर्भर थे। उस समय जो भी नाविक या व्यापारी होता था, और जो व्यापारी भारत आए थे उन लोगों ने पवन तंत्र के इस मौसमी उत्क्रमण को किसका नाम दिया? मानसून का नाम दिया इन्होंने। अब मानसून का जो प्रभाव है वो उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में लगभग कहाँ मिलेगा आपको? 20 डिग्री उत्तर और 20 डिग्री दक्षिण। वो कैसे होता है मैं थोड़ा सा बता देता हूं आपको। जैसे ये पृथ्वी है और ये अक्षांश क्या हो गया? जीरो, और एक एक अक्षांश पे होते हैं। ऐसे करते करते मान लो ये हो गया 20, तो ये हो गया दक्षिण में 20, क्योंकि ये दक्षिणी हिस्सा है और ये कौन सा है? उत्तरी। एक 20 हो गया यहाँ पर उत्तर में। तो इस 20 के और इस 20 के बीच में जो गर्मी होती है वो क्या होगी? बहुत ज़्यादा होगी। और ये क्षेत्र किस में आएंगे? उष्णकटिबंधीय में आएंगे। कौन से क्षेत्र में आएंगे? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में आएंगे ये। तो इसलिए कहता है कि मानसून की प्रक्रिया को समझने के लिए हमें ये तथ्य समझने पड़ेंगे। सबसे पहली कौन सी बात ये देखिए, स्थल और जल जो गर्म होते हैं ये दोनों अलग अलग हैं, क्योंकि जल जल्दी तो क्या होता है, गर्म नहीं होता। जल ना तो जल्दी क्या होता है गर्म, और ना ही जल्दी क्या होता है ठंडा। स्थल उल्टा है, ये जल्दी तो क्या होता है गर्म, और जल्दी ही क्या हो जाता है ठंडा, जल्दी ही क्या हो जाता है ठंडा हो जाता है। तो जब स्थल भाग गर्म होगा तो पवन कहां से कहां जाएगी? जल से स्थल की ओर, क्योंकि समुद्रों पर क्या हो जाएगा? उच्च दाब। अगर स्थल पे क्या है निम्न वायु दाब, क्यों बनता निम्न वायु दाब? स्थल भाग के गर्म होने से। समुद्र भाग जल्दी गर्म नहीं होगा तो वहां कौन सा हो जाएगा? उच्च वायु दाब। और ये नियम है इस सृष्टि का, हवा हमेशा उच्च वायु दाब से किस ओर बहती है? निम्न वायु दाब की ओर बहेगी। ये नियम है, बस ये याद रखना बेटा। हवा हमेशा उच्च वायु दाब से किस तरफ बहेगी? निम्न वायु दाब की तरफ। तो ये बता रहा आपको स्थल और जल के गर्म और ठंडे होने की जो विभेदी प्रक्रिया, अलग अलग जो प्रक्रिया है, तो स्थल भाग में निम्न वायु दाब क्षेत्र होगा, इसके कारण समुद्रों पर क्या हो जाएगा? उच्च वायु दाब। ये गर्मी के मौसम में है, सर्दी के मौसम में उल्टा हो जाएगा। सर्दी के मौसम में क्या होगा? स्थल भाग ज्यादा ठंडा हो जाएगा और जल भाग क्या हो जाएगा? गर्म हो जाएगा।
क्यों? क्योंकि वहां पर जो तापमान है, स्थलीय जो क्षेत्र की बजाय जो तटीय जो क्षेत्र होता है वहां पर सम तापमान रहता है, 20-21 डिग्री सेल्सियस रहेगा ही रहेगा। लेकिन स्थल भाग में तापमान गिर के कितना आ जाता है? 5 डिग्री, और कई बार तो माइनस में आ जाता है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ है कि जो ग्रीष्म ऋतु के अंदर जो है उष्णकटिबंधीय अभिसरण की जो स्थिति है, उष्णकटिबंधीय अभिसरण जो होता है वो होता है गर्म वायु दाब का क्षेत्र है, वो कहाँ बनता है? गंगा के मैदान की ओर खिसक जाता है, विषुवतीय गर्त में, उत्तर में 5 डिग्री। और इसी गर्त को क्या बोला जाता है? मानसून गर्त। क्यों? क्योंकि यहाँ इतना निम्न वायु दाब का क्षेत्र हो जाता है कि भूमध्य जो महासागरीय जल धाराएं हैं वो उठ के किस ओर बहना शुरू हो जाती है? गंगा की ओर आना शुरू हो जाती है। गर्त का मतलब हो जाता है गड्ढा बनना, वो उसकी तरफ खींचना शुरू हो जाती है उस गड्ढे की तरफ। दूसरी जो बात है वो हिंद महासागर का मेडागास्कर, जो हिंद महासागर भारत के दक्षिण में स्थित है, वहां उसके पूर्व में देश है ये मेडागास्कर, वहां पर भी 20 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के ऊपर भी कौन सा क्षेत्र बन जाता है? उच्च वायु दाब वाला। कौन सा क्षेत्र बन जाता है? उच्च वायु दाब वाला। और यहाँ भी ये क्षेत्र भी किसको प्रभावित करता है? भारतीय मानसून को बहुत ज्यादा प्रभावित करता है। उसके बाद में नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो है ग्रीष्म ऋतु में तिब्बत का पठार भी बहुत गर्म हो जाता है। तिब्बत के पठार के अंदर ज्यादा ऊंची चोटियां है नहीं और ना यहाँ पर क्या होती है, बर्फ गिरती है। इसके परिणाम स्वरूप यहाँ भी क्या हो जाएगा, निम्न वायु दाब का क्षेत्र। तो बंगाल की जो खाड़ी है उसकी हवाएं इसकी तरफ आकर्षित होना शुरू हो जाएंगी, बंगाल की खाड़ी की। उसके बाद में क्या हो जाता है, ग्रीष्म ऋतु के अंदर जो हिमालय का जो क्षेत्र है उसके ऊपर भी क्या हो जाता है, जेट वायु धाराएं आ जाती है उष्णकटिबंध वाली, जो गर्म होती है, तो यहाँ भी निम्न वायु दाब का क्षेत्र बन जाता है। इस कारण पवनें जो होती हैं वो कहाँ से कहाँ बहना शुरू हो जाती है, दक्षिणी जो भारत है उससे किसकी तरफ आना शुरू हो जाती है, उत्तरी भारत की ओर, पूर्वी भारत की ओर, पश्चिमी भारत की ओर। तो जो दक्षिण के पश्चिम में से चलेगा उसको तो हम कहेंगे दक्षिण पश्चिम का मानसून, और जो बंगाल की खाड़ी में से चलेगा वो दक्षिण पूर्व की ओर से चलेगा, तो उसे क्या कहेंगे हम, दक्षिण पूर्व का मानसून। ये देखिए, ये बता रहा आपको। इन सारी बातों के अलावा दक्षिणी महासागरों के ऊपर दाब की जो अवस्थाओं में परिवर्तन भी मानसून को प्रभावित करता है। कैसे करेगा? यदि महासागर के ऊपर उच्च वायु दाब बना रहता है तो हवाएं किस ओर अग्रसर हो जाएगी, स्थल की ओर। लेकिन कई बार क्या होता है, महासागर के ऊपर निम्न वायु दाब का क्षेत्र बन जाता है। किसका बन जाता है? निम्न वायु दाब का क्षेत्र। तो फिर जो महासागरीय जो धाराएं हैं वो महासागर के तट पर ही रह के बारिश करना शुरू कर देती, वो आगे नहीं बढ़ेगी, वो कहाँ नहीं जाएगी, भारत के स्थलीय भाग में। और ये होता है महासागर का जो जल है उसकी सतह के ऊपर कौन सी धारा बहनी शुरू हो जाती है, गर्म जल की।
गर्म जल धारा जब बहना शुरू हो जाती है किसके ऊपर? महासागरों के तल के ऊपर। इन इन धाराओं को क्या बोला जाता है? अल्नीनो। और ये महासागर का जो तल होता है उसको गर्म कर देती है, तो वहां से कोई भी हवा कहां नहीं आती? स्थल भाग की ओर। जबकि उल्टा हो जाता है, स्थल भाग से कहां बहना शुरू हो जाती है? जल भाग की ओर, और मानसून कमजोर हो जाता है। समझ गए इस बात को कि मानसून कैसे कमजोर हो जाता है। अब ये बता रहा आपको, ये देखिए कि सामान्यतः जब प्रशांत महासागर के पूर्वी भाग में उच्च दाब होता है तब हिंद महासागर के उष्णकटिबंध के पूर्व में क्या होता है? निम्न दाब। लेकिन कुछ विशेष वर्षों में वायुदाब की स्थिति क्या हो जाती है? विपरीत हो जाती है। और हिंद महासागर की तुलना में कहाँ पर बन जाता है? प्रशांत महासागर में निम्न वायुदाब का क्षेत्र बन जाता है। और इस स्थिति को क्या बोला जाता है? दोलन बोला जाता है, दक्षिणी दोलन। जब ये दक्षिण में होता है तो इसको क्या बोला जाता है? दक्षिणी दोलन। और पूर्व में होता है तो इसको क्या बोला जाता है? पूर्वी दोलन। और उसी दोलन के कारण क्या होता है? अगर दाब का अंतर ऋणात्मक है तो अर्थ क्या होगा? औसत से कम और विलंब से आने वाला मानसून। दाब का अंतर का मतलब क्या होगा कि महासागरों के ऊपर जो उच्च वायु दाब है और स्थल भाग के ऊपर जो निम्न वायु दाब, उसमें अगर अंतर कम है तो मानसून के होगा लेट, और उसमें अंतर बहुत ज्यादा है तो मानसून क्या होगा? पहले। मानसून क्या आ जाएगा? पहले आ जाएगा। अब ये भी मैंने आपको बताई थी एक जलधारा अल्नीनो, ये देखिए आप, ये पढ़ लीजिए अल्नीनो, ये दक्षिणी दोलन से जुड़ा एक लक्षण है। यह एक गर्म समुद्री जलधारा है। कौन सी है? जो क्या करती है? पेरू, पेरू की जो ठंडी जलधारा है उसके स्थान के ऊपर दो या पांच वर्ष के अंतराल में पेरू तट से होकर बहती है और दाब की अवस्था में परिवर्तन का संबंध अल्नीनो से है। इस घटना को एसो या अल्नीनो यानी कि दक्षिणी दोलन कहा जाता है। इसको बेबी क्राइस्ट भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? बेबी क्राइस्ट, क्योंकि ये उस समय बहती है जब क्राइस्ट का जन्म होता है यहाँ। और ये क्राइस्ट का जन्म कब होता है? दिसंबर में। तो दिसंबर में ये कहाँ पर बहना शुरू हो जाती है? समुद्रों के अंदर बहना शुरू हो जाती है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारे पास आता है मानसून का आगमन और वापसी, कि मानसून कब आएगा। अभी मैंने आपको बता दिया था, जब गर्मी के मौसम के अंदर बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है मई और जून के महीने में, तो स्थल भाग बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं और जल भाग क्या होते हैं? ठंडे। और पवनें जो हैं वो स्थल से कहाँ बहना शुरू हो जाती है? जल से स्थल की ओर। और वो दोनों मैंने बताई थी, कुछ जल धाराएं कहाँ से उठना शुरू हो जाती है? अरब सागर से, उनको तो कौन सी धारा बोला जाता है? दक्षिण पश्चिमी। और कुछ उठनी शुरू हो जाती है अरब सागर से, उसको क्या बोला जाता है? दक्षिण पूर्वी।
और ये केरल के तटीय क्षेत्र से चलना शुरू हो जाती है अरब के सागर में, और वहाँ पर जून के अंदर, जून के जो पहला महीना होता है उसमें मानसून की पहली बारिश करती है। उसके बाद में ये धीरे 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 भारत के आंतरिक भागों में बढ़ना क्या हो जाती है, शुरू। तो मानसून का जो समय है वो जून से शुरू होता है और सितंबर तक लगभग 100 से 120 दिन का होता है। अगर मानसून कमज़ोर है तो ये दिन क्या हो जाएंगे, कम, क्योंकि मानसून लेट आएगा और जल्दी ही क्या हो जाएगा, वापस लौट जाएगा। अब ये वापस कैसे लौटेगा? वापस जब ये धीरे धीरे ये जल धाराएं पर्वतों से टकराती हिमालय पर्वत से, और ये खूब बारिश करती है, कब? जुलाई और अगस्त में। और सितंबर के अंदर धीरे धीरे स्थल भाग क्या होने शुरू हो जाते हैं, ठंडे और जल भाग गर्म होने शुरू हो जाते हैं, और ये पवनें वापस लौटना क्या कर देती है, शुरू कर देती है। मैंने आपको दो शाखाएं बताई थी इनकी, ये देख लीजिए, अरब सागर की शाखा और बंगाल खाड़ी की शाखा। अरब सागर की शाखा लगभग 10 दिन में, यानी कि 10 जून को मुंबई, मुंबई में पहुंचती है, और उसके ये एक तीव्र धारा है। बंगाल की जो खाड़ी है वो भी तीव्रता से आगे बढ़ती है और जून के प्रथम सप्ताह में कहाँ पहुंचेगी, असम में। इसलिए मैंने इसको दक्षिण पूर्व कहा था, क्योंकि ये दक्षिण से चलती है और पूर्व के क्षेत्र से भारत में आती है, और वो दक्षिण से चलती है और पश्चिम के क्षेत्र से किस में आती है, भारत में आती है। तो जो अरब सागर की जो शाखा है वो पश्चिम में कहाँ कहाँ से जाएगी, सौराष्ट्र, कच्छ और देश के मध्य भाग में पहुंच जाएगी ये। इसके अलावा जो बंगाल की जो खाड़ी है की जो शाखा है वो कहाँ जाएगी, गंगा के मैदान में। और फिर ये दोनों उत्तर पश्चिम में आपस में मिल जाती है। जैसे ये पार्ट स्टार्ट हुआ था तब मैंने बताया था। और जब ये दोनों इकट्ठी होकर के मिल जाएगी तो बहुत ज़्यादा क्या करेंगी, वर्षा करेंगी। उसके बाद में जब ये वर्षा कर लेती है और इनमें नमी की मात्रा क्या हो जाती है, कम हो जाती है। देखो जुलाई के प्रथम सप्ताह तक मानसून जो है उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान में पहुंच जाता है और शेष जो है मध्य जुलाई तक हिमाचल प्रदेश में चला जाता है और अन्य हिस्सों में पहुंच जाता है। और वापसी की जो क्रिया है वो भी क्या है, एक क्रमिक क्रिया है। उत्तर पश्चिमी राज्यों में सितंबर में प्रारंभ हो जाएगी, क्योंकि वहाँ मौसम क्या होना शुरू हो जाता है, ठंडा होना शुरू हो जाता है। और मध्य अक्टूबर तक मानसून प्रायद्वीप के उत्तरी भाग से पूरी तरीके से क्या हट जाता है, पीछे। और प्रायद्वीप के दक्षिणी आधे भाग में वापसी की गति क्या हो जाती है, तीव्र, क्योंकि महासागरों पर निम्न वायु दाब का क्षेत्र बनना क्या हो जाता है, शुरू। और दिसंबर के लास्ट तक तो देश के शेष भाग से संपूर्णतः मानसून क्या हो जाता है, बिल्कुल है समाप्त। और सर्दियों के अंदर फिर बारिश कहाँ होनी शुरू हो जाती है, तटीय प्रदेशों में बारिश होनी शुरू हो जाती है। और द्वीपों के ऊपर मानसून की सबसे पहली बारिश होती है अंडमान में और लक्षद्वीप में, क्योंकि ये समुद्र के अंदर स्थित है। उसके बाद में बात आ जाती है हमारे पास ऋतुओं की। जो भारत के अंदर जो ऋतुएं हैं वो मुख्यतः कितनी है, चार हैं। शीत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु और वर्षा ऋतु और बसंत ऋतु।
तो जो मानसून के अंदर जो जलवायु की विविधता है उसी ने भारतीय मौसम को क्या बनाया है? विविध बनाया है। एक ऋतु से हम दूसरी ऋतु के अंदर मौसम के, के में होते हुए परिवर्तन को क्या करते हैं? देखते हैं। अवस्थाओं में क्या देखते हैं? परिवर्तन देखते हैं। और ये देश के आंतरिक भागों में ज़्यादा होता है क्योंकि तटीय जो मैदान होते हैं वहाँ पर मौसम क्या रहता है? अपरिवर्तनशील। तापमान में अंतर बहुत कम आता है। देखिए तटीय क्षेत्रों के तापमान में बहुत अधिक विभिन्नता नहीं होती और यहाँ वर्षा के प्रारूपों में भिन्नताएं हैं। आप अपने अपने क्षेत्र में किस प्रकार की ऋतुओं का अनुभव करते हैं? तो भारत में मुख्य रूप से चार ऋतु हैं। जैसे हम ग्रीष्म का भी आनंद लेते हैं, वर्षा का भी आनंद लेते हैं, शीत ऋतु का भी क्या लेते हैं? आनंद लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ बात करते हैं शीत ऋतु की। कौन सी ऋतु की बात करते हैं? शीत ऋतु की। तो शीत ऋतु हमारी कब आरंभ होती है? नवंबर में आरंभ हो जाती है और कब तक चलती है? लगभग मार्च तक, यानी कि फरवरी के एंड तक। ये देखिए नवंबर में आरंभ होती है और फरवरी तक रहती है। और भारत का जो उत्तरी क्षेत्र है, कौन सा क्षेत्र है भारत का? उत्तरी क्षेत्र है, वहां पर दिसंबर और जनवरी के महीने क्या होते हैं? बहुत ठंडे, जबकि तटीय मैदान क्या रहते हैं? गर्म रहते हैं। तापमान जो होता है वो दक्षिण से उत्तर की ओर हम अगर जाएंगे तो क्या हो जाएगा? घटता जाएगा। यानी कि जो बंबई का जो क्षेत्र है, तटीय क्षेत्र आंध्र प्रदेश का, केरल का, तमिलनाडु का, उससे अगर हम राजस्थान की तरफ, हरियाणा की तरफ, पंजाब की तरफ जब हम सर्दी में आएंगे तो तापमान क्या होता जाएगा? कम। अब ये देखिए पूर्वी तट के ऊपर जो चेन्नई है उसका औसत तापमान कितना है? 24 डिग्री सेल्सियस और 25। जबकि उत्तरी मैदान के अंदर ये उस समय तापमान कितना होता है? उत्तर प्रदेश की बात करें हम, बिहार की बात करें हम, पंजाब की बात करें, हरियाणा की, तो कितना होता है? 10 डिग्री से 15 डिग्री। तो इसलिए यहाँ पर दिन क्या होता है? गर्म, और रातें क्या हो जाती हैं? ठंडी। इस ऋतु में देश के अंदर उत्तर पूर्वी जो पवनें हैं वो प्रभावित होती हैं। पवनें जो होती है वो उत्तर पूर्व की दिशा से क्या है? बहना शुरू हो जाएंगी। पहले तो कहाँ बह रही थी हमारी? दक्षिण से पूर्व या दक्षिण से पश्चिम, अब उल्टी हो जाएगी, उत्तर से पूर्व और उत्तर से पश्चिम की तरफ से बहना शुरू हो जाएगी। और जब इस तरफ बहेगी तो मौसम क्या रहेगा? अधिकतर भागों में शुष्क, क्योंकि ये स्थल से जल की ओर जा रही है। हालांकि जब ये तटीय मैदानों में पहुंचती है तो वहां समुद्र स्थल की तरफ बहती है तो वहां थोड़ी बहुत ये मात्रा में क्या कर देती है? वर्षा कर देती है। और भारत का जो उत्तरी भाग होता है उसमें फिर धीरे धीरे आगे क्या हो जाता है? उच्च वायु दाब का क्षेत्र बन जाता है। और इसमें फिर हल्की जो पवनें होती है वो इस क्षेत्र से बाहर जाना क्या हो जाती है? शुरू। और ये कहाँ बहती है? गंगा घाटी में। और आकाश क्या हो जाएगा? सर्दियों में बिल्कुल साफ हो जाएगा। तापमान और आर्द्रता में क्या आ जाएगी? कमी। और पवनें क्या हो जाएंगी? स्थिर। क्योंकि आपने देखा होगा जब मानसून आती है तो बहुत तेज गति से पवनें चलती है। तो शीत ऋतु के अंदर ग्रीष्म ऋतु की अपेक्षा हवाएं क्या चलती हैं? धीरे चलती हैं।
ये देखिए आप, यह कम वायु दाब वाली जो प्रणाली है भूमध्य सागर और पश्चिमी एशिया के ऊपर उत्पन्न होती है और पश्चिमी पवनों के साथ भारत में प्रवेश कर जाती है। इसके कारण शीतकाल में मैदानों में वर्षा होती है। कई बार आप सर्दियों में देखते हैं तो ये वर्षा किसके कारण होती है? पश्चिमी विक्षोभ के कारण। पश्चिमी विक्षोभ, क्योंकि जब पश्चिम की तरफ से ये हवाएं आती हैं तो फारस की खाड़ी के ऊपर से होके आती है। किसकी खाड़ी से बहती है? ऊपर से, फारस की खाड़ी से, और वहां से वो फारस की खाड़ी से नमी ले लेती हैं। नमी लेने की वजह से यहाँ पर वो क्या कर देती है? मैदानों में वर्षा करती है। और अगर पर्वतों की तरफ चली जाएगी तो क्या कर देगी? बारिश, बर्फ की बारिश कर देगी, जिसे हम हिमपात कहते हैं। यदि शीतकाल में वर्षा होती है तो उसे क्या बोला जाता है? महावट बोला जाता है। लेकिन ये मात्रा क्या होती है? बहुत कम होती है। अब हमारे पास नेक्स्ट जो हमारी ऋतु आ जाती है वो कौन सी आ जाती है? ग्रीष्म ऋतु। कौन सी ऋतु आ जाती है? ग्रीष्म ऋतु। अब ये जो ग्रीष्म ऋतु है ये किन क्षेत्रों में होती है? उत्तर भारत के मैदानों में होती है। और इसका जो टाइम होता है, क्योंकि जो सूर्य की जो गति है, पृथ्वी गोल है, पृथ्वी क्या है? गोल है, इसके कारण जो वो अपनी अक्ष पे घूमती है तो उसका जो स्थिति है वो सूर्य के सामने क्या है? बदलती रहती है। और ये स्थिति मार्च में बदल जाती है। कब बदल जाती है? मार्च में। और जैसे जैसे अप्रैल और मई में पहुंचती है तब तक जो है भारत का जो उत्तरी क्षेत्र है वो बहुत ज़्यादा क्या हो जाता है? गर्म हो जाता है। देखिए मार्च से मई में ये जो परिवर्तन होता है ये कब होता है? मार्च से मई में होता है। और इस कारण भारत के अंदर जो ग्रीष्म ऋतु है वो कब से कब तक रहती है? मार्च से लेकर के मई जून तक रहती है। ताप पट्टी के स्थानांतरण के प्रभाव का पता विभिन्न अक्षांशों पर मार्च से लेकर मई के दौरान रिकॉर्ड किए गए तापमान से लगता है। अभी आप मई में अप्रैल में तापमान देखोगे तो कम है, मई में क्या हो जाएगा? और बढ़ जाएगा, और जून में ये पट्टी और सरक जाएगी तो क्या होगा? और ज़्यादा। अब ये बता रहा है देखो कि मार्च के अंदर दक्कन के पठार का तापमान क्या उठता है? अड़तीस डिग्री सेल्सियस। गुजरात के अंदर जो स्थलीय भाग है उसका बयालीस। और अगर आप कहाँ पर चले जाओगे, राजस्थान के मरुस्थल में चले जाओगे तो वहाँ कितना हो जाता है? पचास डिग्री तक हो जाता है। तो देश के उत्तरी भाग के अंदर ग्रीष्म काल के अंदर तापमान में क्या होती है? वृद्धि, और वायुदाब में क्या आ जाएगी? कमी, जो मानसून लेके आएगा। अब क्या लेके आएगा मानसून? अभी बताया था मैंने कि उत्तर पश्चिम में थार के रेगिस्तान से लेकर पूर्व के दक्षिण पूर्व में पटना, छोटा नागपुर के पठार तक कम वायुदाब का लंबवत क्षेत्र उत्पन्न होता है। पवन परिसंचरण इस गर्त के चारों ओर प्रारंभ हो जाता है, यानी कि इस गड्ढे के अंदर चारों दिशाओं से हवाएं आनी क्या हो जाती है? शुरू। और इस समय जो प्रभावी जो लक्षण है इस समय की जो हवा का, उसे क्या कहते हैं? लू कहते हैं। कई बार आ जाता है ये प्रश्न लू, कि मई और जून के महीने में उत्तर भारत के अंदर जो निम्न वायुदाब का क्षेत्र बनता है तो बहुत तेज गति से गर्म हवाएं जो है वहां से ऊपर उठना क्या हो जाती हैं? शुरू, और लू चलना शुरू हो जाती है। और ये काफ़ी देर तक चलती रहती है, लंबे समय तक।
इस हवा का सीधा घातक प्रभाव भी हो सकता है। क्यों हो सकता है? हमें लू लग सकती है। ज़्यादा अगर मौसम होगा तो क्या होगा, हमें लू लग सकती है, या फिर धूल भरी क्या होगी, आंधियाँ चलनी शुरू हो जाएंगी और मानव जो है उसके अंदर सांस लेना क्या कर हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगा और लोगों की दृश्यता भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। इस मौसम में कभी-कभी तीव्र हवा के साथ कई बार मूसलाधार बारिश भी शुरू हो जाती है। इसके साथ कई बार हिमवृष्टि भी हो जाती है, ओले भी गिर जाते हैं बैसाख के महीने के अंदर। तो इस बैसाख के महीने के अंदर पश्चिमी बंगाल के अंदर जो वर्षा होती है उसको काल बैसाखी कहते हैं। कई बार ये प्रश्न आता है काल बैसाखी से आप क्या समझते हैं? तो मई जून के महीने के अंदर जब पश्चिमी बंगाल में क्या होती है, बैसाख के महीने में बारिश होती है तो उसको क्या कहते हैं, काल बैसाखी। और ये आम के पौधों के लिए बहुत उपयुक्त होती है। ग्रीष्म ऋतु के अंदर कर्नाटक और केरल के तट के ऊपर भी वार, वर्षा होती है और इस वर्षा को क्या बोला जाता है, आम्र वर्षा, क्योंकि ये आम होते हैं जो जल्दी क्या हो जाते हैं, पक जाते हैं। अब नेक्स्ट हमारे पास जो पॉइंट आता है वो आता है वर्षा ऋतु। जो वर्षा ऋतु है जो भारत के अंदर किस समय होती है, तो जैसे ही ये जो ग्रीष्म की ऋतु होती है, अभी हमने बात की थी, तो फिर हवाएं किससे किस तरफ चलना शुरू हो जाती है, जल भाग से स्थल भाग की ओर। कहाँ शुरू हो जाती है, जल भाग से कहाँ ओर चलना शुरू हो जाती है, स्थल भाग की ओर चलना शुरू हो जाती है। बहुत अच्छे से आप इसको ये देख सकते हैं। मानसूनी जो वर्षा है जून और सितंबर के अंदर ये आपको दिखाया गया है, कहाँ 400 मीटर से ज़्यादा बारिश होती है और कहीं पर कम होती है। ये देखिए 1 अक्टूबर को यहाँ से चल रही है, ये दिखाई दे रही है ना आपको 15 अक्टूबर को ये हवाएं चल रही है यहाँ से, अरब सागर से, ये बंगाल की खाड़ी से, अलग-अलग समय के अंदर जो है अलग-अलग दिशाओं से ये क्या करती है, चलती है। तो नेक्स्ट जो हमारी क्लास है उसके अंतर्गत हम अध्ययन करेंगे वर्षा ऋतु और मानसून का आगमन।